मैं हिमाले किसी से मिलने के लिए नहीं जाता साथ ही हिमाले के रहस्मई आयाम बहां कई रूपों में सरुक्षित है कई, कई, कई शायद दुनिया में दूसरी कोई जगा नहीं है दुनिया के हर हिस्से में ऐसी जगाएं है जहां कुछ लोगों ने अपने आसपास कुछ उर्जा और कुछ स्थितिया छोड़ी है जो हमेशा मौजूद रहेंगी मगर मुझे नहीं लगता मैं हर जगा घुमाऊं कोई दूसरी ऐसी जगा नहीं है जिसने इतने दिविदर्शी महापुरश देखें जितने हिमाले ने देखें दुनिया में दूसरी कोई जगा ऐसी नहीं है अगर आप उसके प्रती समवेदन शील है तो वो सिर्फ एक पहार नहीं है वो कुछ और है या आपका विश्वास नहीं है मैं हिमाले को पवित्र या उसे कुछ मानने की बात नहीं कर रहा हूँ कई योगियों और दिविदर्शियों ने कभी ना बोलने कभी ना सिखाने का रास्ता चुना मगर साजा करने की उनकी चाह कम नहीं थी तो वे अपना काम एक अलग रूप में छोड़ते हैं ऐसे कई जगाएं विलियामगरी परवत बहुत शक्तिशाली है अगर आप सात्मी पहाडी पर जाते हैं कोई वहाँ गया है आप सात्मी पहाडी पर गये है अगर आप वहाँ जाते हैं वो बहुत बहुत शक्तिशाली स्थान है कुछ योगियों ने उस थिती को इस तरह से छोड़ा कि वो पूरा स्थान जबर्दस तरीके से स्पंदित होता है अगर आप वहां जाते हैं अगर आप थोड़े समविधन शील हैं तो वो आपकी रीड की जड़ से आपको हिला देगा इस तरह कई स्थान है अगर आप उसके प्रती खुले हैं अगर आप उसके प्रती समविधन शील हैं और ग्रहन शील हैं ये योगि जो भी थे उनके जीवन भर की मेहनत और उनकी परंपरा बस एक अलग रूप में वहां रखी हुई है आप हमेशा उस तक पहुँच सकते हैं उस अर्थ में हिमाले बहुत सम्रिद्ध है बहुत भरा हुआ है केदार के आसपास के स्थान युक्तेश्वर और दूसरे स्थानों ने बहुत से जीवों को देखा है देखिए अगर आप अपने शरीर से काम करते हैं अगर आप अपने मसल्स का इस्तेमाल करके काम करते हैं तो आपके काम का जीवन काल एक निश्चित लंबाई का होता है उसके बाद वो खत्म हो जाता है वे सारे अर्बो खर्बो लोग जो आपके और मेरे आने से पहले इस धर्ती पर रहते थे, उनका सारा काम कहा है? उन्होंने अगर कुछ छोड़ा, तो बस अपनी संताने, उसके लावा और कुछ भी मौजूद नहीं है. अगर आप अपने शरीर से काम करते हैं, तो उस काम का जीवन काल बस उतना ही होता है. अगर आप अपने दिमाग से काम करते हैं, तो उस काम का जीवन काल थोड़ा अधिक होता है. वो खुद को फैलाता है. लेकिन अगर आप अपने जीवन उर्जाओं से काम करते हैं, तो वो आयाम हमेशा के लिए होता है चाहे धर्ती खत्म हो जाए वो खत्म नहीं होगा जैसे आपके पास इंटरनेट है एक योगिक नेट भी है अगर आप तयार हो तो आप देख सकते हैं कि गौतम बुद्ध 2500 साल पहले नहीं थे वो आज भी है आज भी उतने ही जीवन थें जितने वे 2500 साल पहले थे बस इतना है कि अब उनके पास भौतिक शरीर का बोज नहीं है भौतिक शरीर एक बाधा है भौतिक शरीर के जरिये जो भी आता है उसके साथ आपकी पसंद नापसंद होगी है ना? तो भौतिक प्रक्रिया से मुक्त होने के बाद वो और भी शक्तिशाली और असरदार बन जाता है प्रौतिक शरीर नहीं है